है फ्रेंज वेलकम बैक तो मैं चानल वेलकम तो एवर बीटी चानल सो अज मैं आपको लेकर आयों ब्रिलियंट आइलाइन और आइब्रो हैक्स वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर किजिगे और कॉमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसा सो थोसे वीडियो शॉट्स देखिए लेटी स्टाटेड अगर आपका लाइनर खत्म हो गया है तो आप लेरी जा मस्कारा एंड उसे फ्लैच शेडर ब्रश में लेके विंग लाइनर क्रियेट कीजिए तो अगली बार से आपका लाइनर खत्म होगी तो घबराएं नहीं य अगर आपका मस्कारा भी ज्याय हो गया है तो आप एक बाउल में होट वाटर ले लिजेंड मस्कारा को डिप कर लिजे एंड फाइव मिनट के लिए छोड़ दीजिए एंड उसके बाद आप रिजल्ट देख सकते हैं बहुत ही इसली एपलाई हो जाएगा जब भी ड्राय हो तो आप इस तरीके से उसे यूज़ करिए फूमें 3 है तो आपमें से लोगों के साथ ऐसा होता है कि आइबरो पेंसल से आइबरो फिल करना तो अच्छा लगता है लेकिन अच्छा से फिल नहीं हो पाता तो सबसे पहले आप आइब्रो कोम कर लिजी देन आइब्रो को फिल किते थोड़े थोड़े करके फिल करना है और नेक्स्ट स्पूली की हेल्प से आइब्रो प्रोडक्ट को स्प्रेड कर लिजी ताकि आपका आइब्रो जो एकदम जादा ओवर फिल ना लगे इस तरीके से आपका ओवर फिल भी नहीं लगेगा एक दम नैच्वल भी लगेगा फॉर में फॉर्थ है कि अगर आपके पास आइब्रो जेल नहीं है तो आप ले लिजाए अलवरा जेल एंड स्पूली की हेल्प से यूज आज आइब्रो जेल इट वर्क्स ग्रेंट आज आइब्रो जेल यह हैक आप एक बड़ जरूर किजिएगा बहुत ही ज्यादा ग्रेट वर्क करता है यह ओके मैं आपको बताओंगी कि आप अपनी काजल को कैसे स्मज़पूफ बनाए सबसे पहले आपको जो भी काजल लगानी है वो लगा लिजिए एंड उसके बाद स्मज़पूफ और वाटर्पूफ बनाने के लिए आप वाटर्पूफ मस्कारा ले लिजिए एंड फ्लाट वाटर्पूफ काजल तो गैसा लगा आपको मेरे ये वीडियो आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा अच्छा लगार तो लाइक शेश्ब्सक्राइब जरूर कीजिएगा सब्सक्राइब कर दिए ताके आपको मेरे स्किन के एक एक एंड मैं मेक अप कलेक्शन एंड दी मोस्ट इंपॉर्टम नाय फेस रिवीडियो देखने मिले सो मिलते हम अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक केर और बाई